जनली हंस एक जमाने का सिक्र है यहां से बहुत दूर एक बादशा रहा करता था अपने ग्यारा बेटे और एक बेटी के साथ जब उसकी बीवी का इंतकाल हो गया था तो बादशा ने कुछ अरसे बाद दूसरी शादी कर ली और उसे नहीं पता था कि उसकी नई बीवी एक चुडैल भी है उस चुडैल को बादशा के बच्चे बिल्कुल भी नहीं पसंद थे वो उन बच्चों की हमेशा बादशा से शिकायत करती और उन्हें घर से निकालने को कहती बच्चे बत्तमीज हो गए हैं नौकरानी रोज आखर शिकायत करती है नई शहजादी बहुत शिकायते करती और बादशा भी अब उसकी बात मानने लगा था सबसे पहले उस बादशा ने अपनी बेटी को थोड़ा दूर भेज दिया वो एक नई जगा पे रहने वाली थी जब तक वो पंद्रा साल की नहीं हो जाती नई शहजादी उन ग्यारा लड़कों को भी बेजना चाहती थी क्यूंकि वो बहुत छोटे थे इसे लिए बादशा ने मना कर दिया शहजादी ने उन्हें कमरे में बंद कर दिया एक राज शहजादी उनके कमरे में आई और अपनी जादूई छड़ी गुमाते ही उसने उन सब को हंस में बदल दिया फिर उसने खिड़की खोल दिया और वहां से चली गई लड़के जो के अब जंगली हंस थे खिड़की से बहार चले गई बहुत साल गुजरने के बाद अब लड़की 15 साल की हो गई थी और उसी दिन वो महल में वापिस चली गई जब वो अपने वालिद का इंतिजार कर रही थी उसकी सौतेली माने उसे देख लिया जब शहजादी ने देखा कि वो कितनी खुबसूरत हो गई है तो वो उसे देख कर बहुत जलने लगी क्यूंके वो बहुत ठकी हुई थी तो वो अपने वालिद का इंतिजार करते करते वही पर सो गई शहजादी कमरे में आई और उस पे एक जादू किया अचानक बादशा की बेटी के बाल बहुत अराब हो गई उसका चहरा भी बदल गया और अब वो पहले जैसी नहीं देख रही थी बादशा अपने महल में वापस आया और वो बहुत खोश्च था कि उसकी बेटी वापस आ गई है वो जल्दी से उसके कमरे में गया लेकिन जो लड़की कमरे में सो रही थी वो उसकी बेटी की दरह नहीं देख रही थी ये मेरी बेटी नहीं है मैं हुकम देता हूँ कि इसे फौरण महल से निकाल दिया जाए हुकम देने के बाद बादशा वहां से चला गया बादशा के सिपाहियों ने उसे जगाया और महल से बाहर ले गए उसने उनके सिपाहियों को बहुत समझाने की कोशिश की लेकिन उसके सिपाही नहीं माने क्योंकि उसके पास और कोई रास्ता नहीं था तो वो रोते रोते चलने लगी मुझे अपने भाईयों को ढूना है अगर हम सब साथ होंगे तो हमें कोई कुछ नहीं कह सकता जब वो अपने रास्ते पर जा रही थी तो उसे एक बुड़ी औरत नजर आई और उसने उस बुड़ी औरत से पूछा क्या आपने ग्यारा शहजादों को यहां कहीं देखा है मेरी प्यारी बेटी मैंने ग्यारा शहजादों को नहीं देखा लेकिन मैंने ग्यारा हंसों को जरूर देखा है जो सुभाई सुभा यहां आते हैं बाच्षा की बेटी उदास होकर वहां से चली गई और वो पानी की तरफ चली गई जब सूरज डूब रहा था तो ग्यारा जंगली हंस वहां पर आई जिसके बारे में बुढ़ी औरत बात कर रही थी और जैसे ही सूरज डूबा वो ग्यारा जंगली हन्स ग्यारा खुब सूरज यहजादों में बतल गए बाच्छा की बेटी ये देखकर बहुत हैरान हुई वो अपने भाईयों को फोरण पहचान गई और उनकी तरफ भागने लगी वो भागते भागते बिल्कुल वैसी हो गई जैसे वो पहले थी और उसके भाई भी उससे फोरण पहचान गई खुशी के साथ उन्होंने एक दूसरे को गले लगाया मलका का जादू अब डूट चुका था बेहन भाईयों के प्यार की वज़ा से ग्यारा भाईयों ने अपनी कहानी अपनी बेहन को बताई वो अनसान सरिफ रात को बन सकते हैं और दिन में वो सारे दुबारा जंगली हंस में बदल जाते हैं और अब दुपैर होने ही वाली थी तो उन्होंने ये फैसला किया कि वो उसे अपने साथ ले कर जाएंगे उन्होंने लकड़े की एक बास्केट बनाई उसको उसमें बिठाया और जब वो बिलकुल तयार थे सूरच तुलू हुआ और वो सारे वापिस जंगली हंस में तबदील हो गए उन्होंने अपनी बेहन को पकड़ा और उड़ना शुरू हो गए शहजादी को अपने भाईयों के साथ उड़कर बहुत मज़ा रहा था और उसे ये एक खुआब लग रहा था थोड़ी ही देर बाद वो सो गई और उसने खुआब में देखा कि एक परी उसके पास आई है अगर तुम चाहती हो कि तुमारे भाई वापिस से वैसे ही हो जाए तो तुम्हें उनके लिए कुछ जैकेट्स बनानी होंगी लेकिन जब तक सारी जैकेट्स नहीं बन जाती तुम ये किसी को नहीं बताना वरना वो हमेशा वैसे ही रहेंगे जैसे अभी है जब उसने सब बता दिया तो वो परी गायब हो गई उस शहजादी ने अपने खुआप के बारे में अपने भाईयों को नहीं बताया उसके भाईयों ने उसे एक जगा पर छोड़ दिया और वादा किया कि वो जल्द ही वापिस आएंगे शहजादी वो सारा समान उठाने लगी जो परी ने बताया था लेकिन वो जैसे ही समान उठाती तो उसके हाथ पर चोट लग जाती लेकिन उसने चोट के उपर ध्यान नहीं दिया और अपना समान उठाती रही अचानक एक शहजादी ने उसे देखा जो कि शिकार पर निकला हुआ था शहजादा उस लड़की की खुबसूरती देखकर बहुत हैरान था और वो जल्दी से उस लड़की के पास गया उससे बात करने के लिए ऐ खुबसूरत लड़की मैंने तुम्हें यहाँ पहले कभी नहीं देखा और यह तुमने अपनी हालत क्या बनाई हुई है क्योंकि वो इस बारे में किसी को नहीं बता सकती थी इसलिए उसने जवाब नहीं दिया मैं इहां का शहजाद हूँ अगर तुम चाहो तो मेरे महल में रह सकती हो शहजादी ने उसकी बात मान ली उसे लगा कि वो महल में बहुत महफूज रहेगी और इसकी मदद से वो अपने भाईयों को जल्दी बचा लेगी महल में रहते हुए शहजादी चुपके चुपके अपने भाईयों के लिए वो जैकेट्स बनाती रही लेकिन एक दिन शहजादे के कजन ने देख लिया कि वो लड़की जैकेट्स बना रही है और वो ये समझा कि वो एक चुडैल है वो महल में ये बात पहलाने लगा ताकि सारे उस लड़की को पकड़ सके सबसे पहले शहजादे ने उसकी बात नहीं मानी लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता गया वो उसकी बाते मानने लगा एक रात शहजादे ने शहजादी का पीछा किया और देखा कि वो कहा जा रही है और उसने देखा कि वो जंगल में से समान इखटा कर रही है इसका मतलब है कि बाते सही होड़नी थी ये कोई जादूगर्णी है और ये जरूर कोई नुकसान पहुचाना चाहती है उसने अपने सिपाहियों को हुकम दिया कि वो उसे पकड़ लें और जेल में बंद कर दें जेल में बंद होकर भी शेहजादी ने वो जैकेट्स बनाना नहीं छोड़ी और आखिरकार एक दिन उसने सारी जैकेट्स बना ली और उसी दिन शेहजादी के सिपाही उसे शेहजादी के पास लेकर आए उसे सजा सुनाई जा रही थी लेकिन जैसे ही जज अपनी सजा सुनाने वाला था तो अचानक ग्यारा जंगली हंस शेहजादी के पास आ पहुँचे सारे हैरान हो गए जंगली हंसों को देख कर मेरे भाईयों तुम लोग आ गए मैं कुछ जैकेट्स दे रही हूँ उन्हें जल्दी से पहन लो सारे भाईयों ने वो जैकेट्स पहन ली जो कि पहन की सकर्ट पे थी एक एक करकर वो सारे इंसान में तब्दील हो गए बतकिस्मती के साथ एक जैकेट्स नहीं बनी थी इसलिए एक का हाथ बिल्कुल सही नहीं हुआ था छोटे शहजादे के हाथ बिल्कुल जंगली हंस के जैसे ही रहे दुबारा इंसान बनने के बाद वो सारे शहजादे जच को बताने लगे जो कुछ उनके साथ हुआ उन्होंने बताया के उनकी बेहन बेगुना है और शहजादे ने उनकी बात मान ली उसने शहजादी से माफी मांगी अपने भाईयों के खुशी में शहजादी ने उसे माफ कर दिया सारे एक साथ वो महल में वापिस आ गए शहजादे ने लड़की से पूछा क्या तुम मुझसे शादी करोगी मेरी प्यारी शहजादी बिलकुल शहजादे मगर पहले हमें महल जाके मेरे बाबा से मिलना होगा और उसी वक्त ग्यारा भाई बादशा के महल में जा पहुँचे उनके वालित उन्हें देखकर बहुत ज्यादा खुश हुए बच्चे अपने वालित को बताने लगी जो कुछ उनके साथ हुआ जब उसे पता चल गया कि बच्चे वापस आ गये हैं तो उसने जल्दी से अपने आपको एक परिंदे में बदला और वहां से निकल गई और वापस कभी नहीं आई बादशा की बेटी ने बादशा और उसके भाईयों को अलविदा कहा और शहजादे के पास वापस चली गई उनकी शादी हो गई और वो खुशी से अपने जिन्दगी गुजारने लगे जंगली हंसो की कहानी ने प्यार का मतलब समझाया और प्यार से ज्यादा ताकतवर और कुछ नहीं एक समाने का जिक्र है जंगल के बिल्कुल कोने में सुनहरे बालो वाली लड़की रहती थी और इस लड़की का नाम था गोल्डी लॉक्स ये बच्ची इतनी प्यारी थी कि जो कोई भी इसे देखता था वो बस देखता ही रह जाता था वो खुबसूरत तो थी लेकिन कई बार वो शरारती भी हो जाती थी जब भी वो गड़ से बाहर खेलने के ले जाती तो उसकी वालदा उसे हमेशा एक ही बात समझाती बेटा बागी चे में जाओ मगर लकडियों के पास मत जाना गैहरे जंगल में एक बहुत बड़े घर में बेर फैमिली रहा करती थी एक बड़े दाड़ी वाले पापा बेर उनसे छोटी मामा बेर और एक छोटा बेर मामा बेर हमेशा नाष्टे में गंदुम बनाती थी एक दिन बेबी बेर सबसे पहले उठकर अपना खाना खाना शुरू हो गया लेकिन बत्मिसमती के साथ वो बहुत गरम था ममा हमारा खाने ठंडा हो जाए इससे पहले हम वाप पी चले ममा पापा और बेबी बेर अपना खाना छोड़कर एक वाप के लिए निकल पड़े और उसी दिन गोल्डी लॉक्स अपने बागीचे में खेल रही थी और नाष्टे के लिए इंतिजार कर रही थी और वो एक ही जगा पर खेल खेल कर बहुत बूर हो जुगी थी तो उसने सोचा कि क्यों न लगणियों के पास जाय आ जाय क्या हो जाएगा अगर मैं वाक पर चली जाऊंगी तो उसने इधर उदर देखा और देखा कि कोई नहीं है तो वो जंगल की तरफ भागने लगी जब वो धक गई तो वो रुख गई और उसने इधर उदर देखा कितना प्यारा जंगल है इतने प्यारे फूल पेड मैं इससे पहले यहाँ पर क्यों नहीं आई वो जंगल की गहराईयों में जाने लगी और दूसरी तरफ अपनी फैमली के साथ जाते हुए बेबी बेर ने शहद की मक्यों का च्छत्ता देखा ये देखोई कितना बड़ा है इसमें जरूर बहुत शहद होगा पापा हम क्या शहद खा सकते हैं? नहीं मेरे बेटे ये शहद की मक्यों का घर है हमें उन्हें परिशान नहीं करना चाहिए हम किसी के घर जाके ऐसे खाना नहीं ले सकते ये सही नहीं है चले ठीक है मेरे खयाल से हमें घर जाके नाश्ता करना चाहिए दूसरी तरफ गुल्डी लॉक्स चल चल कर बहुत ठक चुकी थी आखरकार वो खो गई उसने पीछे जाना चाहा लेकिन उसे रास्ता याद नहीं था वो बहुत भूकी हो गई वो इतना ठक चुकी थी कि उसकी आँखों से आसु आने लगे वो थोड़ा सा ओड चली और आखरकार वो रोड के आखर पर आ पहुची और वो उस घर पर आकर रुकी जहां पर बेर फैमली रहती है पेड़ों के बीच में वो चुपके से घर के अंदर गई थोड़ा सा चली लेकिन उसे घर में कोई नहीं दिखा उसने दर्वाजा भी बजाया लेकिन किसी ने जवाब नहीं दिया फिर उसके बाद उसने खिड़की से देखा उसने देखा कि तीन बाउल खाने से भरे हुए हैं वो दुबारा दर्वाजे के पास गई और उसने दर्वाजा जोड से कट-कटाया और दर्वाजा खुला और गोल्डी लॉक्स ने देखा कि अंदर कोई नहीं है उसने आवाज भी दी क्या यहाँ कोई है? जब कोई जवाब नहीं मिला तो वो अंदर आ गई वो टेबिल के पास आई तो टेबिल के उपर तीन बाउल्स खाने से भरे हुए थे जैसे ही उसने चमचा अपने मूँ में रखा उसका मूँ जल गया क्योंकि खाना अभी भी गरम था वो जल्दी से दर्मियाने बरतन पर आई और उसने उससे खाना शुरू किया लेकिन वो बहुत ठंडा था ये बहुत ठंडा है आखिर में वो छोटे वाले बरतन पर आई ये तो ना ज्यादा ठंडा है ना गरम ये तो बिल्कुल वैसी है जैसे मुझे चाहिए था तो उसने जल्दी से उसमें से सब खा लिया जब वो खाना खा चुकी थी तो वो चाहती थी कि वो उन तीनों कुर्सियों में से किसी एक कुर्सी पर बैट जाए उन तीनों कुर्सियों में से एक थी बड़ी एक थी दर्म्यानी और एक थी छोटी सबसे पहले गुल्डी लॉक्स ने सबसे बड़ी वाली पर बैटने की कोशिश की लेकिन वो उसके उपर चड़ ही नहीं पा रही थी उसने दर्मियानी पर बैठने की कोशिश की लेकिन ये बहुत सक्त थी और सुकून नहीं दे रही थी आखरकार वो छोटी कुर्सी पर बैठ गई ये बहुत नर्म थी और गोल्डी लॉक्स के साइस की थी लेकिन अचानक कुर्सी चार टुकडों में हो गई एक बहुत तेज अवास के साथ गोल्डी लॉक्स ने अपने आपको नीचे पड़ा हुआ पाया और वो समझ नहीं पा रही थी किया करूं फिर वो दूसरे कमरे में गई और देखा कि वहां तीन बैट थे एक बड़ा, एक दर्मियाना और एक छोटा पहले वो बड़े बिस्तर पर गई ये उसके लिए बहुत बड़ा था और बहुत सक्त भी था दूसरे वाला उससे थोड़ा सा बड़ा था लेकिन बहुत नरम था तो वो तीसरे बैट पर आकर लेट गई ये गोल्डी लॉक्स के साइस का था और बहुत आराम दे रहा था और इतना नरम था कि गोल्डी लॉक्स जल्दी से सो गई जब गोल्डी लॉक्स सो रही थी तो बेर फैमली वापस घर आ गई पापा बेर अपने साथ थोड़ी लकणिया लाए जो के चिमनी के लिए थी मामा बेर फ्रेश बेरीज लाई और बेबी बेर अपना खाना खाने के लिए इंतिजार नहीं कर पा रहा था जब वो घर पर आए वो सीधा टेबल पर बैट गए पापा बेर ने अपने खाने पर देखा और वो बहुत गुस्सा हुए किसी ने मेरे खाने को हाथ लगाया है मामा बेर ने भी अपनी प्लेट पर देखा किसी ने मेरा खाना भी चखा है और जब बेबी बेर ने अपनी प्लेट पर देखा तो वो रो ने लग गया अरे मेरा खाना तो किसे ने खा लिया, अब मैं अतना भूगा हूँ, अब मैं क्या करूँ वो जल्दी से उठे और पूरे घर को देखने लगे पापा बेर ने अपनी चेर चिमनी के सामने देखी कोई मेरी कुर्सी पे भी बैठा, देखो ये किसी और जगा है फिर मामा बेर ने भी अपनी चेर देखी कोई मेरी चेर पे भी बैठा है और पहले की तरहां बेबी बेर रोने लगा मेरी चेर पे कोई बैटा, उसने मेरी चेर भी तोड़ दी बेर फैमली तंग आकर अपने बैड रूम की तरफ निकल गए किसी ने मेरे बैट को भी इस्तेमाल किया देखो ये कैसे हो सकता है कोई मेरे बैट में भी लेटा था किसी ने मेरे बैट को भी इस्तेमाल करा मुझे बहुत दीन्दा रही है अब मैं क्या करूँ पापा बेर बेबी बेर के बैट के पास आए और उन्होंने देखा कि वाकई में कोई अभी भी सो रहा है हलके से ब्लैंकिट हटाया और वो बहुत हैरान हुए देखकर कि एक चोटी लड़की सो रही है ये चोटी सी बच्ची आखिर हमारे घर में कैसे आ गई बापा आप इस लड़की का वोरण मेरे बैट से हटा है बेवी बेर की रोने के आवाज से गोल्डी लॉक्स उठ गए और उसने देखा कि पूरे बेर फैमली उसके सामने खड़ी है और वो जल्दी से भागने लगी वो घर से बाहर निकली और बगएर पीछ देखे भागने लगी उसको सांस नहीं आ रही थी लेकिन वो फिर भी बाग रही थी और उसे जाने का रास्त तक नहीं पता था और उसी वक्त उसने देखा कि उसके घर वाले उससे बुलाने आ रहे है जब वो घर नहीं आई तो वो बहुत परिशान हो गए थे गोल्डी लॉक्स अपने घर वालों को देख कर बहुत खुश हुई वो जल्दी से उनकी तरफ भागी मामा हम इतना परिशान हो रहे थे तुम ठीक हो मैं अपसे अकेले नहीं जाओंगी ममी मैं आपकी बात मानूंगी अब गोल्डी लॉक्स ने अपने घर वालों को बहुत तेज गले लगाया और उस दिन से वादा किया कि वो बगएर बताय कहीं भी बहार नहीं निकलेगी और अब से वो कभी भी अपने घर वालों की बात मानने से मना नहीं करेगी